हेलो फ्रेंड्स, लो मैं physics का फिर से पार्ट ले आया, जो सेकंड लॉ ऑफ मोशन मैंने छोड़ा, मतलब स्टार्ट किया था। अब सेकंड लॉ ऑफ मोशन का सेकंड इक्वेशन मैं आपको बता रहा हूँ। मतलब सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन भी आप कह सकते हैं। S is equal to U T plus half A T square. इसका इंटीग्रल से आप कैसे कर सकते हो, तो पहले आप ले लो v, ठीक है। V क्या होता है, इसमें v टर्म है नहीं, तब भी आप v ले लो तो आपका आंसर आ जाएगा। V is equal to D S upon D T, क्योंकि S यहाँ पर है तो D S upon D T हो गया। अब क्या करो, D T into V is equal to D S, ठीक है, इतना यहाँ पर रख दो। अब आपको पता है मैंने v की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में निकवाली थी, वो होती है u प्लस ए टी। तो ये देखो अब आ जाएगा D T into U plus A T into D S. अब इंटीग्रेटिंग करेंगे बोथ साइड, तो इंटीग्रेशन का बेसिक तो आपको अगर नहीं आता तो मैं बता दूँ। अगर जैसे x का, x नहीं कोई कांस्टेंट टर्म 2 का अगर आप डिफरेंस से इंटीग्रेशन कर रहे हो in respect to x only, D x only, तो क्या हो जाएगा टू एक्स, ठीक है। कोई कांस्टेंट का कर रहे हो तो उसका बस x आगे लगा दोगे, जैसे 1 है तो x हो जाएगा, 3 है तो थ्री एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर भी वैसे ही किया है, u है, एक u एक कांस्टेंट टर्म है इसलिए यू टी हो गया, ए टी है तो a के साथ तो a तो एक कांस्टेंट टर्म है, उसके साथ t भी है, तो इसका भी एक फॉर्मूला होता है, t रेस टू वन है तो वन प्लस वन मतलब n plus one upon n plus one होता है, तो यहाँ पर भी वही हो गया, A T square upon two is equal to S. तो आपकी इक्वेशन बन गई S is equal to U T plus half A T square. तो इंटीग्रेशन का इससे करके सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन आपको मैंने निकाल के दिखा दिया, S is equal to U T plus half A T square. अगर आपको डिफ्रेंसिएशन में मतलब इंटीग्रेशन और डिफ्रेंसिएशन दोनों सीखना हो तो बता देना, कमेंट कीजिए, मैं उसकी भी अच्छे से एक वीडियो बनाऊंगा जिससे आपको समझ आ जाए। physics ऐसे ये मैथ्स का पार्ट होता है, बस आप मैथ्स में physics भी आती है। मैथ्स तो एक ऐसा चीज़ जिसमें केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में भी मैथ्स लग रही है, physics में भी लग रही है, तो कैलकुलस तो अच्छे से आना ही चाहिए, बेसिक कैलकुलस। तो आपको ये समझ आ गया होगा। अगर यहाँ पर कोई भी इसमें किसी में भी डाउट है, ये तो बहुत छोटी सी इक्वेशन का derivation है, बाद में बहुत बड़ी बड़ी derivation होगी। अगर इसमें से कुछ भी ना समझ आए तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। और फ्रेंड अगर आप पहली चा-, हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करें, जिससे आप हमारी वीडियोस, न्यू न्यू वीडियोस देख सकें। तो friends bye bye and have a nice day.